Hello students, welcome back in your class 7. Today we are discuss your chapter number 8 subject civics. Okay, so chapter number 8 the name is a shirt in the market. A shirt in the market. So बेटा आज हम डिस्कस करेंगे क्लास आपके Class 7 के चैप्टर नंबर एट पे, जो कि Civics का पार्ट है। Civics में चैप्टर नंबर एट का क्या नाम है? A shirt in the market, यानी एक शर्ट बाजार में। कहने का मतलब है शर्ट बाजार में। अब इसका मतलब क्या है इसको समझिए। हम इस चैप्टर के बारे में पढ़ेंगे बेटा, पूरी मार्केटिंग पढ़ेंगे। एक शर्ट की बनने से लेके यूज तक के, यानी उपभोग तक की कहानी को पढ़ेंगे। यानी जहाँ से ये बनता है स्टार्टिंग से लेके और लास्ट तक, लास्ट तक एक शर्ट के बारे में हम पढ़ेंगे, बाजार कीमत के बारे में पढ़ेंगे, ये पढ़ेंगे। ठीक है, तो आइए देखते हैं बेटा। This chapter tell us the story of a shirt. इसमें शर्ट के बारे में पढ़ेंगे। It begins with the production of, ये कहाँ से स्टार्ट होता है? कॉटन के प्रोडक्शन से स्टार्ट होके हम इसके एंड तक के बारे में पढ़ेंगे। और एंड कहाँ होता है? जहाँ शर्ट मार्केट में सेल होता है, मतलब सेल से लेके प्रोडक्शन से लेके सेल तक के बारे में पढ़ेंगे। We shall see that a chain of market. हम लोग इसमें लिंक भी देखेंगे, किसका लिंक? मार्केट का लिंक देखेंगे एक दूसरे से, यानी प्रोडक्शन से लेके, प्रोडक्शन से लेके और लास्ट तक, एक्सपोर्ट तक पूरा देखेंगे। फिर उसके बाद हम इसमें इसमें देखते हैं कि कैसे ये producer of the cotton to the buyer of the shirt in the super market, कि कैसे प्रोड्यूसर, कॉटन के प्रोड्यूसर से लेके सुपर मार्केट के खरीदार तक के टी शर्ट कितनी दूर तक घूमता है। बाइंग देखें, खरीदारी देखेंगे, सेलिंग देखेंगे, इसका हर एक स्टेप देखेंगे इसमें। ठीक है, बेनिफिट भी देखेंगे, कहाँ किसको लाभ हुआ, कहाँ किसको ज़्यादा, कहाँ किसको कम लाभ हुआ, ये सब सारी चीज़ें हम इसमें बेटा देखेंगे। तो इस चैप्टर में, इस चैप्टर की कहानी होती है, स्टार्ट होती है बेटा आ, स्वप्ना से। एक कॉटन फार्मर है कर्नूल में, कर्नूल जो कि आंध्र प्रदेश में है। आंध्र प्रदेश में एक स्थान है कर्नूल, वहीं की एक किसान के बारे में बता रहा। और किसान क्या है? कॉटन का किसान, यानी कपास उत्पादन करने वाला किसान। कपास से ही बनता है बेटा सूती कपड़ा, तो शर्ट किससे बनेगा? कॉटन से ही। तो स्टार्टिंग से देखिए, स्वप्ना एक स्मॉल फार्मर है, कहाँ पे? कर्नूल में है, आंध्र प्रदेश कर्नूल में। ग्रोज कॉटन, यह कॉटन यानी स्वप्ना एक लड़की का नाम है। Cotton on her small piece of land, वो क्या करती है? छोटे अपने भूमि पे कॉटन को ग्रो करती है, मतलब उत्पादित करती है। The balls of the cotton, cotton की जो पंखुड़ियाँ जो ऊपर की हैं, plant are ripe and some have already burst, वो तैयार हो चुकी हैं, कुछ तैयार होने वाली हैं, छोटे छोटे अच्छे खिले हुए हैं। So Swapna is busy picking cotton, इस स्वप्ना अपने कॉटन को अच्छे से तैयार करने में देखभाल करने में जुटी हुई है। The the bolls which carry the cotton in them, क्या करने, बॉल्स जो थे उसमें कॉटन तैयार है। Do not burst open all at once so it takes several days to harvest the cotton. वो उसे क्या कर रही है, do not burst open all at once so it takes several days to harvest the, मतलब कुछ समय उसको लगेगा तैयार होने में, हार्वेस्ट होने में, कटाई वटाई करने में, ठीक है। यानी कुल मिला के अगर इस हिसाब से देखें तो उसका पूरी तरीके से कपास तैयार है, उसके बाद वो हार्वेस्ट के लिए तैयार है, यानी कटाई के लिए। अब देखिए आगे, once the cotton is collected, एक बार अगर कॉटन कलेक्टेड होता है तो instead of selling it at Kurnool, तो वह कर्नूल मार्केट में ले जाके बेचती है कॉटन को, ठीक है। तो स्वप्ना अपना सारा माल तैयार होने के बाद, कपास तैयार होने के बाद कहाँ मार्केट में बेचती है स्वप्ना और उसके जो पति हैं वो क्या करते हैं, लोकल ट्रेडर के पास ले जाके उसको बेचते हैं, ठीक है बेटा। सो बेटा हम इसमें यही देखते हैं देखते हैं कि वो अपने हस्बैंड के साथ इसमें लगी हुई है इस अपने कॉटन फार्मिंग में। तो देखिए स्टार्टिंग में उसने क्या किया, जब इसने अपने क्रॉपिंग सीजन स्टार्ट किया यानी क्रॉपिंग जुताई बुनाई, तो स्वप्ना ने उधार लिया, बारोट उधार लिया कितना, two thousand five hundred traders at a very high interest rate. उसने बहुत हाई इंटरेस्ट रेट पे टू थाउजेंड फाइव हंड्रेड रुपये कर्ज लिया व्यापारी से। किस लिए लिया, सीड्स के लिए यानी बीज के लिए, फर्टिलाइजर्स के लिए, पेस्टिसाइड एंड कल्टीवेशन के लिए, ठीक है। सीड बीज, बीज होता है, फर्टिलाइजर्स मतलब उर्वरक, खाद, पेस्टिसाइड, पेस्टिसाइड्स मतलब कीटनाशक, ठीक है। तो और कल्टीवेशन आप जानते हैं जुताई के लिए। तो at this time the local trader made Swapna agree to another condition. उसने इस बार उस पर अनदर कंडीशन ला दिया ट्रेडर ने, यानी हर बार तो ढाई हज़ार रुपये दे देते, लेकिन इस बार अदर कंडीशन क्या लाया, he made her promise to sell all her cotton to at him to him. मतलब उसने कंडीशन लाया कि जितने कॉटन है वो स्वप्ना क्या करे उसके पास ला के बेचे, ठीक है। अब देखिए तो ये बेटा देखिए यही है कॉटन का पूरा बताया गया है कैसे कैसे। तो आइए देखिए, cultivation of cotton requires, cultivation cultivation of cotton requires high level of input such as fertilizer pesticide. इनमें कल्ट मतलब कुल मिला के कॉटन के कल्टीवेशन में बहुत ही अत्यधिक मात्रा में ज़रूरत पड़ती है फर्टिलाइजर्स की, पेस्टिसाइड्स की। इसमें काफ़ी एक्सपेंसिस खेती होती है, ठीक है। फिर देखिए most often the small farmers need to borrow money to meet these expenses. Maximum क्या होता है, छोटे छोटे जो किसान होते हैं उनको उधार लेना पड़ता है हाई इंटरेस्ट रेट पे मार्केट से पैसा, ठीक है। At the traders yard, traders का जो यार्ड होता है यानी पूरी जो ज़मीन जो उसका एरिया होता है, two of his men weigh the bags of cotton. तो एट अ प्राइस आप देखिए क्या होता है, उसने कितने पे लिया, यानी जो Fifteen hundred per quintal the cotton fetch six thousand the traders deducts three thousand for payment of loan and interest and pay Swapna three thousand. देखिए अब कैसे, ध्यान दीजिएगा कि प्राइस उसकी कितनी थी, फिफ्टीन हंड्रेड पर क्विंटल था कट कॉटन का, यानी कपास का। कुल मिला के कॉटन कितना हुआ, सिक्स थाउजेंड का हुआ, यानी कितना बेचा होगा, फोर क्विंटल बेचा होगा उसने। फिर थ्री थाउजेंड उसने क्या किया, जो उसने ढाई हज़ार उधार लिए थे उसका इंटरेस्ट रेट जोड़ के कुल थ्री थाउजेंड हुआ, यानी फाइव हंड्रेड इंटरेस्ट रेट, दोनों को जोड़ के उसने थ्री थाउजेंड काट के थ्री थाउजेंड कितना दे दिया, थ्री थाउजेंड स्वप्ना को दे दिया। मतलब इतनी खेती करने के बाद केवल तीन हज़ार उस रुपये उसको फ़ायदा मिला। अब देखिए यही बताया जाता है कि कॉटन तैयार करने वाले को केवल थ्री थाउजेंड मिला, तो स्वप्ना कहती है थ्री थाउजेंड ओनली, केवल तीन तीन हज़ार। तो ट्रेडर्स क्या कहता है, और जो उसको तीन हज़ार रुपये देता है, cotton is selling cheap, there is a lot of cotton in the market. मतलब कॉटन के इस समय रेट क्या हो गया, सस्ता हो गया है। क्यों? क्योंकि because maximum cottons जो हैं वो मार्केट में आ चुके हैं और काफ़ी आ चुके हैं, इसीलिए हम ज़्यादा हाई रेट पे नहीं ले सकते। देखिए उसको कैसे ठग रहा है। तो बेचारी तीन हज़ार रुपये वो ऑलरेडी दो ढाई हज़ार रुपये लगा चुकी थी और उसको तीन हज़ार रुपये मिले, मतलब पचपन सौ को उसने कुल मिला के उसको हुआ, जिसमें से वो लगाई थी तीन हज़ार रुपये, उसको कुल फ़ायदा कुल मिला के मिला। अब उसके बाद क्या कहती है Swapna, I have toiled to so hard for four month to grow the cotton, you can see how fine and clean the cotton is this time, I had hope to get a much better price. मतलब उसने कहा, हाँ स्वप्ना ने, कि मैंने इस खेती कॉटन की खेती करने में लगभग चार महीने लगा दिए, मैंने बहुत अच्छे से इसकी देखभाल सफाई सब कुछ की समय, और ये कॉटन मेरा बहुत अच्छा है, लेकिन फिर भी मैं आशा करती थी कि आप मुझे इसकी हाँ अच्छी रेट देंगे दुकानदार से, ठीक है। तो ट्रेडर्स क्या कहता है बेटा, ट्रेडर्स कहता है कि अम्मा I have giving you a good price. देखिए अम्मा कहता है क्योंकि वो साउथ में अम्मा लोग बोलते हैं, तो मैं आपको ज़्यादा दे रहा हूँ, मतलब वो और एहसान लाद रहा है कि मैं तो आपको इसका तीन थ्री थाउजेंड सिक्स थाउजेंड मैंने आपको ज़्यादा लगा दिया, अदर ट्रेडर्स अगर होते, अदर व्यापारी होते तो आपको बहुत कम पैसा देते। You can check at the Kurnool market, आप कर्नूल मार्केट में चेक भी कर सकती हैं अगर मुझ पर विश्वास न हो तो, मतलब आप घूम के देख लीजिए मैंने आपको अच्छा पैसा दिया है। अब स्वप्ना कहती है don't be angry, मुझ पर क्रोधित मत होइए। स्वप्ना कहती है how can I doubt you, मैं कैसे आप पर शंका कर सकती हूँ, डाउट कर सकती हूँ। I had only hope that I would be even enough from the cotton crops to let us a few month. मैंने आशा किया था कि मुझे कुछ महीनों में अच्छा रेट मिलेगा क्रॉप्स, इन लास्ट महीनों में अच्छा कमाऊंगी, तो वो इसलिए कह रही थी। ठीक है, अब देखिए, though Swapna knows that cotton will sell for at least स्वप्ना सोच रही थी, स्वप्ना जानती थी कि Swapna knows that cotton will, Swapna जानती थी कि एट एटीन हंड्रेड पर क्विंटल के हिसाब से कॉटन बिक रहा है, लेकिन उसको उस, उसके कर्जदार ने यानी उसके दुकानदार ने केवल फिफ्टीन हंड्रेड का ही रेट लगाया, यानी थ्री हंड्रेड का लॉस किया पर quintal. She doesn't argue further, इसलिए वो नहीं ऐसा कर रही थी। The trader is a powerful man in the village. Trader जो दुकानदार था वो पावरफुल था उस गांव का। And the farmer had to depend, और सारे उस पर डिपेंड थे कल्टीवेशन के लिए, लोन लेने के लिए सभी उस पर डिपेंड थे, इसलिए मजबूरी में ठीक है ले लो सौ दो सौ rate come. But also to meet other exigencies such as illness, लेकिन ये बहुत खतरनाक एक बीमारी थी मिलने का आपस में चिल्ड्रंस स्कूल चिल्ड्रंस को फीस यानी बीमारी के लिए भी उनको पैसा चाहिए, बच्चों के फीस के लिए चाहिए। Also there are times in the year when there is no work and no income for the farmer. जब उन्हें कोई इनकम नहीं होता था तो क्या करते थे, उसी के पास जाते थे अपनी सर्वाइव करने के लिए उधार लेने पैसा, चाहे वो फीस हो चाहे वो बीमारी हो, इसलिए उनको थोड़ा सा चुप रहना पड़ा। Swapna is earning from cotton cultivation is really more than what she might have earned as a wage labourer. Swapna को जितना थ्री थाउजेंड केवल कुल मिला के फ़ायदे में मिला है, उससे ज़्यादा तो एक दैनिक लेबर मजदूरी पे काम करके पा जाती थी। ठीक है। The cloth market of Erode, अब मार्केट एक देते हैं, मतलब अब कपड़ा मार्केट ईरोड में आएंगे। तो आपने कॉटन मार्केट लोकल का देख लिया, एक व्यापारी का, अब क्लोथ मार्केट के देखते हैं। ईरोड का एक कपड़ा व्यापार है बेटा, उसमें क्या है कि Erode's we Erode's weekly cloth market in Tamil Nadu is one of the largest cloth market in the world. मतलब जो कि एक कपड़ा मार्केट में विश्व में लार्जेस्ट बाज़ार के रूप में गिना जाता है। ये तमिलनाडु का बहुत बड़ा एक वीकली क्लोथ मार्केट है जो सप्ताह में एक दिन खुलता है। ठीक है, बहुत बड़ा market. A large variety of cloth is sold in this market. इस मार्केट में बहुत सारे अलग अलग वैरायटी के कपड़े मिलते हैं। कपड़े जो हैं cloth that is made of weaver in the village around is also brought here for sale. यहाँ पे जो वेवर्स होते हैं कताई बिनाई वाले, यानी लोकल जो घर पे बनाते हैं कपड़े, वो ला के यहाँ पे सेल करते थे वो भी। Around the market are office of cloth merchant, जो क्लोथ मर्चेंट होते हैं यानी कपड़े के व्यापारी, who buy this cloth, वो कपड़े खरीदते थे इन्हीं से, यानी इन्हीं से खरीद के जाके बेचते थे। अदर ट्रेडर्स जो होते थे वो many South Indian towns also come and purchase cloth in the market. और भी जो साउथ इंडियन टाउन दक्षिण भारत के शहर से लोग आते थे और यहीं से क्या करते थे, परचेज यानी खरीदते थे कपड़ा इस मार्केट से, क्योंकि सस्ता मिलता था इस मार्केट में। ठीक है।
अब देखते हैं बेटा इसका कि on on market days, market के दिन क्या होता है कि यूड आल्सो फाइंड, आप पाते हैं कि कुछ वेबर्स यानी कुछ जो कताई बुनाई वाले यानी बुनकर, जिनको बुनकर कहते हैं, बुनकर मतलब होता है जो घर पे तैयार करते हैं छोटे छोटे अपने आपस में फैमिली मिलकर कपड़ा तैयार करने। तो वेवर्स ब्रिंगिंग क्लोथ, वेवर्स क्या करते हैं, क्लोथ लाते हैं कपड़ा यहाँ पे, और is made has been made an order on order from the merchant, और वो व्यापारी के ऑर्डर पे, मर्चेंट मतलब व्यापारी, व्यापारी के ऑर्डर पे कपड़ा तैयार करते थे। These merchant supply, यह मर्चेंट यानी यह व्यापारी क्या करते थे, कपड़े को, क्लोथ को सप्लाई करते थे कहाँ पे, गारमेंट मैन्युफैक्चरर्स में, एंड एक्सपोर्ट करते थे कहाँ पे, कंट्री में। दे परचेज, वो खरीदते थे क्या, yarn and give instruction to the weavers about the kind of cloth that is to be made. वो कुछ वो यानी उन्हीं से खरीदते थे एंड गिव इंस्ट्रक्शन, और वेवर्स को इंस्ट्रक्शन भी देते थे बुनकर को कि किस प्रकार का कपड़ा बनाना है। The following examples we can see how this is done. इसको आइए एग्जांपल के हिसाब से देखते हैं। मतलब व्यापारी भी करते क्या थे कि कपड़ा तैयार करवाते थे, ऑर्डर भी देते थे हर तरीके से, ठीक है। इन्हीं में से एक सिस्टम आता है बेटा, putting out system, weavers producing cloth at home, यानी इसको दादन, एक प्रकार का हिंदी में कहते हैं दादन, दादन प्रणाली। या दादन प्रणाली क्या है, पुटिंग आउट सिस्टम, इसको हम बताते हैं। इसमें बेटा यह है कि मर्चेंट क्या कहते हैं, डिस्ट्रीब्यूट करते हैं, यानी व्यापारी कुछ काम करने के लिए वेवर्स को अपने ऑर्डर के हिसाब से कुछ कपड़ों का ऑर्डर्स देते हैं, यानी कि जा जा के लोकल फैमिली को जो कि बुनकर होते हैं और कपड़ा तैयार करने के लिए उनको ऑर्डर देते हैं। They weavers get the yarn from the merchant and supply in the, और ये वेवर्स क्या करते हैं, यानी कहते हैं गेट the यानी क्या पाते हैं, उसके बदले उनसे कुछ पैसा पाते हैं, रकम पाते हैं और मर्चेंट को यानी व्यापारी को सप्लाई कर देते हैं कपड़ा। मतलब कि कपड़ा वो बनाते हैं उनके ऑर्डर पे, फिर उनको सप्लाई करते हैं। फॉर the weaver, जैसे वेवर्स हैं, for the weaver the arrangement has two advantage, इसका लाभ क्या होता है, दो लाभ। The weavers do not have to spend their money to purchase of yarn, यानी वेवर्स को, बुनकरों को do not have to spend, उनको मनी स्पेंड नहीं करना पड़ता है, किस लिए, परचेज करने के लिए, ठीक है। आल्सो यानी पैसा, also the problem of selling, selling the finished cloth is taken care of. अब प्रॉब्लम उनको क्या है, मतलब उनको कपड़े सेलिंग करने की भी प्रॉब्लम नहीं रहती है। मतलब दो प्रॉब्लम है, ना उनको कुछ खरीदना पड़ता है, ना उनको सेलिंग की भी दिक्कत रहती है, बस उनको ऑर्डर आता है, उस पैसे के बदले वो अपना काम करते हैं। लेकिन उसके बदले क्या होता है बेटा कि weavers know from the outset what cloth they should make and how much अब it is to be woven. अब वो तैयार करते हैं उनके कपड़े के कैसे तैयार करना, लेकिन इसका नुकसान ये होता है कि उसका फ़ायदा वेवर्स को बहुत कम मिलता है बेटा, क्योंकि ऑर्डर जो मिलता है कि हम इतना आपको दे रहे हैं, आप इसमें तैयार कर लीजिए, वो अच्छा तैयार करता है लेकिन उसको रेट कम मिलता है interest. However this dependence on the merchants both for raw materials and markets means that the merchants have a lot of power. इस प्रकार से क्या होता है कि पूरी तरीके से डिपेंडेंस हो मर्चेंट जो होता है रॉ मटेरियल को मार्केट से खरीद के और क्या करता है, किसको देता है, उन्हीं को, बुनकर को देता है, वेवर्स को देता है, ठीक है। They give order, अब इसमें merchant have a lot of power, इसमें दूसरे तरीके दिया है, ठीक है। They give orders from what is to be made and they pay a very low price for making the cloth. उनको इस रेट, उनको यानी जो खरीद के माल देता है इसके बदले वो उन्हें बनाने के बदले बहुत ही लो प्राइस देता है, बहुत ही लो रेट पे काम करते हैं weavers. Weavers have no way आप वेवर्स के बाद कोई है। इसको आगे देखते हैं। अभी इसमें देख लीजिए, ये तीन पिक्चर्स हैं, देखिए बेटा ये तीन पिक्चर्स हैं, हम आपको इसके बारे में दिखाते हैं। पहला पिक्चर्स में क्या दिया है, पहला पिक्चर्स में बाजार के बारे में दिखा रहा है, दूसरे पिक्चर्स में फैक्ट्री बन रही है कैसे, और तीसरे पिक्चर्स में देखिए ये लोग तो फैमिली हैं जो तैयार करते हैं माल, ठीक है। तो इस प्रकार से, यानी पहले यहाँ से फिर, ठीक है, इस प्रकार से है ना। अब आते हैं तो इसमें देखते हैं बेटा कि इसमें क्या करते हैं कि knowing who there are market to cloth for at the what price it will be sold at the cloth market, the merchant sell the cloth to the garment factory. In this way the market works more in favor of the merchants. मतलब मार्केट्स क्या होता है, इन्हीं मर्चेंट व्यापारियों के फेवर में रहता है। ये मर्चेंट क्या करते हैं, उसी लो रेट पे, लो प्राइस पे माल, कच्चा माल ले जाके उनको देते हैं, किसानों को, आ, वेवर्स को देते हैं बनाने के लिए। वेवर्स क्या करते हैं, बहुत कम रेट पे वो बनाते हैं, ठीक है। तो उनका हमने फ़ायदा भी देख लिया, उनका नुकसान भी देख लिया, उन्हें बहुत ही कम रेट पे मिलता है। अब फैक्ट्री क्या करती है, फैक्ट्री से बहुत ही अच्छे रेट पे पाते हैं, ठीक है, पैसा पाते हैं अच्छा। Weavers invest all their saving to borrow money. Weavers क्या करता है, सारा अपना सेविंग करता है किसमें, उधार में। हाई इंटरेस्ट रेट पे वो कुछ पैसे भी लेता है, किसके लिए, बाई लूम्स के लिए, यानी लूम्स होते हैं बेटा जो बनाने, जिस जो बनाया जाता है कपड़ा उद्योग, ठीक है, हथकरघा उद्योग, ठीक है, हाथ से जो बनाया जाता है। ईच लूम्स कॉस्ट, प्रत्येक रूम लूम्स की कीमत कितनी होती है, ट्वेंटी थाउजेंड यानी बीस हज़ार। A small weaver two looms, small weaver two looms कम से कम लगाता है कितने में, फोर्टी थाउजेंड्स में।
ठीक है, अब ये लूम्स के पास इतने पैसे नहीं होते जो कि वो, वो उधार लेता है। The weaver and other adult member, weaver और उसके जो परिवार के मेंबर्स हैं वो क्या करते हैं, बारह ट्वेल्व घंटे के करीब का बारह बारह घंटे काम करते हैं इस कपड़े में, तैयार कराते हैं। और फॉर ऑल this work, इस सारे काम करने में earn about three thousand five hundred per month. और उनको कितना फ़ायदा होता है, three thousand five hundred per month, यानी पूरी फैमिली के साथ। अब देखिए the arrangement between the merchant and the weavers in example, ये अरेंजमेंट यानी जो अरेंजमेंट है मर्चेंट और वेवर्स के बीच का, इसको क्या कहते हैं, पुटिंग आउट सिस्टम, मतलब दादन प्रणाली। पुटिंग आउट सिस्टम, दादन प्रणाली, इसको इसका मतलब यही होता है बेटा कि मर्चेंट रॉ मटेरियल लाए, ऑर्डर दिए वेवर्स को, वेवर्स क्या किए, उसको तैयार किए और उस माल को दे दिए मर्चेंट को। मर्चेंट क्या किया, कभी डायरेक्ट ले जाके सेलिंग या फैक्ट्रियों के माध्यम से सेलिंग कराता था, ठीक है। Where whereby the merchant supplies the raw, अच्छा कभी कभी ऐसा होता है कि ये फैक्ट्री से माल नहीं उठाते क्योंकि उनको महंगा भी पड़ता होगा और यहाँ से सस्ता, तो merchant supply the raw material, merchant इनको रॉ मटेरियल सप्लाई करते थे और इसके बदले क्या रिसीव द फिनिश प्रोडक्ट्स, और इसके बदले क्या दे लेते थे, फाइनल जो प्रोडक्ट तैयार तैयार हुआ प्रोडक्ट, ठीक है। It is prevalent in the weaving industry the most regions of India, ऐसा मैक्सिमम भारत में ऐसा होता है और हो रहा है, ठीक है बेटा, यानी बहुत हथकरघा उद्योग बहुत चालू है, ठीक है। अब देखिए इन्हीं में से एक दिया है वेबर्स, इन्हीं में से तो वेबर्स कोऑपरेटिव से हम आपको बेटा नेक्स्ट वीडियो में पढ़ाएंगे बेटा। ओके, thank you बेटा।